यूं तो Bharat Jodo Yatra कई वजहों से चर्चा में आई है, लेकिन एक और बहुत बड़ी वजह रही Bharat Jodo Yatra के पोस्टर, जिसके बाद में इस यात्रा को लेकर एक नए किस्म की चर्चा, एक नए किस्म की ट्विटर जंग, सोशल मीडिया वॉर, जो भी कहें वो शुरू हो गई। देखते ही देखते तस्वीरें वायरल हो गई जो Bharat Jodo Yatra के पोस्टर थी उनकी। वजह क्या थी? वजह है सावरकर का चेहरा। वो सावरकर जिनसे Congress हमेशा बचती रही है, उनका चेहरा पोस्टर में दिखाई दिया। Congress की Bharat Jodo Yatra के लिए लगाए गए पोस्टर में सावरकर की तस्वीर दिखी। अब ये चौंकाने वाला था किसी के लिए भी। सावरकर जिन्हें बीजेपी बहुत मानती है, सावरकर जिनके नाम से Congress का परहेज ही रहा है, सावरकर की तस्वीर कैसे स्वतंत्रता सेनानियों के बीच में लगा दी गई, ये Congress के लिए बड़ी सोचने की बात थी। तो ये बहुत बड़ा सवाल है। इस रिपोर्ट में जानने की कोशिश करते हैं कि आखिर Congress के कार्यक्रम में Bharat Jodo Yatra में सावर की, सावरकर की तस्वीर आई कैसे। Congress की Bharat Jodo Yatra जब से शुरू हुई तभी से लगातार खबरों में बनी हुई है। ये यात्रा किसी ना किसी वजह से सुर्खियों में है। इस यात्रा के वीडियो और फोटो भी सोशल मीडिया पर खूब वायरल हो रहे हैं। हालांकि इस बार यात्रा से जुड़ी एक ऐसी वीडियो सामने आई जिसे देखना शायद Congress कभी पसंद नहीं करेगी। Congress से Bharat Jodo Yatra के चौदहवें दिन एक बड़ी चूक हुई, ये कहा जा रहा है। बुधवार को पार्टी के शीर्ष नेतृत्व वाली रैली कार्यकर्ताओं के संग केरल के एर्नाकुलम जिले में पहुंची तो वहां पर स्वतंत्रता सेनानियों के पोस्टर्स में विनायक दामोदर सावरकर, जिन्हें वीर सावरकर के नाम से भी जाना जाता है, की तस्वीर लगी थी। सोशल मीडिया पर वीडियो वायरल होने के बाद जैसे ही कांग्रेसियों को इसका पता चला, उन्होंने तुरंत सावरकर की फोटो को महात्मा गांधी की तस्वीर से ढक दिया गया। वायरल वीडियो में देखा जा सकता है कि Congress के पोस्टर में रविन्द्रनाथ टैगोर, गोविंद वल्लभ पंत, वीर सावरकर, चंद्रशेखर आजाद समेत कई स्वतंत्रता सेनानी नजर आ रहे हैं। हालांकि जैसे ही Congress को अपनी गलती का एहसास हुआ तो पोस्टर से कार्यकर्ता सावरकर की तस्वीर हटा देते हैं और महात्मा गांधी की फोटो को बैनर पर लगाते हुए दिखाई देते हैं। पोस्टर में सावरकर की फोटो दिखने पर Congress ने बयान जारी किया और सफाई दी है। तो अब किसने लगाया था ये सवाल जो है इसका जवाब यहां पर आपको मिलेगा। Congress ने बयान जारी कर कहा कि ये प्रिंटिंग मिस्टेक है, ये प्रिंटिंग की गलती है। Bharat Jodo Yatra के राज्य समन्वयक के सुरेश ने कहा कि मुझे लगता है कि बैनर छापने वाला व्यक्ति भाजपा आरएसएस का व्यक्ति हो सकता है और उसने जानबूझकर ऐसा किया है। Congress कार्यकर्ता कभी भी बैनर पर सावरकर की फोटो नहीं लगाएंगे। हम पूछताछ करेंगे। हमारे नेतृत्व ने कार्रवाई की और स्थानीय नेता को तुरंत निलंबित कर दिया है। निलंबित तक कर दिया गया ना, इसको कितनी गंभीरता से लिया गया। Congress तो यही कह रही है कि क्या यह भाजपा की साजिश हो सकती है। वहीं निलंबित स्थानीय Congress नेता सुरेश ने कहा कि दो सप्ताह से यात्रा के लिए काम कर रहे हैं। स्वतंत्रता सेनानियों की तस्वीरों वाले फ्लैक्स को मंगलवार रात करीब नौ बजे छपवाने के लिए दिया गया था। बाईस तस्वीरें इंटरनेट से ली गईं। उन्होंने एक डेमो भेजा, लेकिन मैंने अच्छी तरह से जांच नहीं की, ये मेरी गलती थी। यानी इन्होंने अपनी गलती को स्वीकार भी कर लिया है।
सावरकर की फोटो पर भाजपा ने चुटकी ली, Congress पर निशाना साध दिया। सावरकर को हीरो मानने वाली भाजपा ने इस मामले को तुरंत लपक लिया। भाजपा नेता शहजाद पूनावाला ने कहा, कभी नहीं से देर बेहतर है। वीर सावरकर की तस्वीरें एर्नाकुलम में Congress की Bharat Jodo Yatra को सुशोभित करती हैं। राहुल जी, आप इतिहास को कितना भी आजमा लें, लेकिन सच सामने आ जाता है। सावरकर वीर थे और जो छुपाते हैं वो कायर हैं। शहजाद पूनावाला ने कहा कि सच और इतिहास छिपाए नहीं छिपता है, इसलिए Rahul Gandhi वीर सावरकर के विषय में लगातार झूठ परोसते जा रहे हैं। आज उन्हीं कार्यकर्ताओं ने उन्हीं के Bharat Jodo Yatra के पोस्टर में वीर सावरकर को महान और वीर सपूत माना है और Rahul gandhi के मुंह पर करारा तमाचा है। भाजपा के IT cell के प्रवक्ता अमित मालवीय ने भी Congress के पोस्टर में विनायक दामोदर सावरकर की फोटो लगाने पर Rahul gandhi और पार्टी को निशाने पर लिया। अमित मालवीय ने ट्वीट किया, वीर सावरकर की तस्वीरें एर्नाकुलम में Congress की Bharat Jodo Yatra को सुशोभित करती हुई, हालांकि देर से, लेकिन Rahul gandhi के लिए अच्छा बोध है, जिनके परदादा नेहरू ने एक दया याचिका पर हस्ताक्षर कर अंग्रेजों से उन्हें पंजाब की नाभा जेल से केवल दो हफ्ते में ही बाहर जाने की अनुमति देने का अनुरोध किया था। अमित मालवीय के ट्वीट पर सुप्रिया श्रीनेत ने जवाब दिया है। Congress नेता सुप्रिया श्रीनेत ने अमित मालवीय को जवाब देते हुए ट्वीट किया, अरे फेक न्यूज बेचने वाले, स्वतंत्रता संग्राम के दौरान नेहरू ने करीब 10 साल जेल में बिताए। याद कीजिए तब आप अंग्रेजों के लिए जासूसी कर रहे थे और सॉरी कह रहे थे। इस बीच बुलबुल के पंखों पर उड़ने वाले सावरकर का आनंद लें। सावरकर को लेकर Congress बीजेपी की अलग-अलग राय है, ये भी समझने जैसी है। सावरकर को लेकर Congress और भाजपा की राय अलग-अलग है। भाजपा विनायक दामोदर सावरकर को वीर सावरकर, स्वतंत्रता सेनानी के तौर पर जानती है, मानती है, जबकि Congress उनकी आज़ादी के आंदोलन को लेकर सवाल खड़े करती रही है। Congress का कहना है कि अंग्रेजों से माफी मांगने वाला शख्स स्वतंत्रता सेनानी नहीं हो सकता। पिछले कुछ समय से सावरकर को लेकर Congress और बीजेपी में अक्सर आपने टकराव की स्थिति देखी होगी, दोनों पार्टियां आमने सामने देखी होंगी। देश की राजनीति में कभी सबसे ताकतवर पार्टी रही और सबसे ज्यादा सत्ता पर काबिज रह चुकी Congress पार्टी इस वक्त भारी अंतरकलह और बिखराव से भी जूझ रही है। पार्टी न तो स्थायी अध्यक्ष पद पर किसी नाम पर फैसला ले पा रही है और ना ही पार्टी के पुराने वफादार नेताओं को जाने से रोक पा रही है। ऐसे में 2024 लोकसभा चुनाव नजदीक है। इस आपाधापी और अपने अस्तित्व की लड़ाई लड़ रही Congress पार्टी ने Rahul gandhi के नेतृत्व में Bharat Jodo Yatra की शुरुआत कर दी। पांच महीने तक की इस यात्रा में Congress नेता 12 राज्यों का भ्रमण करते हुए कन्याकुमारी से कश्मीर तक की यात्रा करेंगे। Congress की इस यात्रा का मकसद सिर्फ भाजपा को चुनौती देना नहीं, खुद का अस्तित्व बचाना भी है। इस यात्रा से क्या Congress को जोड़ने का मकसद भी पूरा होगा, यानी Congress जोड़ो मकसद भी पूरा होगा, सिर्फ भारत जोड़ो नहीं। पार्टी के असंतुष्ट खेमे की नाराजगी को कैसे दूर किया जाएगा, यह भी बड़ा सवाल है। इसके अलावा विपक्षी दलों में खुद को साबित करने की भी चुनौती है। क्या विपक्ष का नेतृत्व एक बार फिर 2024 में Congress करती दिखाई देगी? कई सारे सवालों के जवाब लेने हैं, सबके बीच में कई तस्वीरें आती हैं, वीडियोज आते हैं, जिसकी वजह से Bharat Jodo Yatra चर्चा में आई है। और एक और विवाद ऐसा ही रहा जब वीर सावरकर की, कर की तस्वीर जो है वो Congress के पोस्टर पर देखने को मिली, जैसा कभी नहीं हुआ था। और Bharat Jodo Yatra जैसी महत्वपूर्ण यात्रा के दौरान इसे स्थानीय नेता और उस जिन लोगों को जिम्मेदारी दी गई थी वो बीजेपी की साजिश तक कहने से नहीं चूक रहे। वो कह रहे हैं कि निश्चित तौर पर जिसने भी ये प्रिंटिंग करवाई है, जिसे जिम्मेदारी दी गई थी, वो बीजेपी और आरएसएस से प्रभावित रहा होगा और जानबूझकर ये गलती की गई है। तो उसको साजिश कहा जा सकता है कि Congress इस तरह के आरोप लगा रही है। बहरहाल सावरकर की तस्वीर तो आई है, उसके ऊपर फिर महात्मा गांधी की तस्वीर लगाकर इस बात को छुपाने की, दबाने की कोशिश भी की गई है, लेकिन इससे Bharat Jodo Yatra को लेकर एक नया विवाद, एक नई चर्चा शुरू हो गई।
डाउनलोड करें Amar Ujala ऐप और पाएं खबरें लगातार।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।